Hello guys and welcome. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग देख रहे होंगे कि हम लोग XAMPP से related error Apache shutdown unexpectedly को कैसे resolve कर सकते हैं। सो, बगैर कोई और बात किए डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। मैं अपने पास XAMPP control panel को एक्सेस कर लेता हूँ, ठीक है। और जैसे ही मेरे पास कंट्रोल पैनल ओपन हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मुझे प्रॉम्प्ट कर रहा है Apache problem detected port 80 in use. So basically इसका मतलब ये है कि पोर्ट 80 जो है वो मेरे पास कोई और सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा है। सो इन माई केस मेरे पास बहुत सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हैं, तो हो सकता है कि उनमें से कोई एक सॉफ्टवेयर पोर्ट 80 को यूज़ कर रहा है, इसी वजह से apache का जो सर्वर है वो स्टार्ट नहीं हो पाता। सो मैं आपको यहाँ पे डेमो दिखा देता हूँ, स्टार्ट करके देखते हैं, ठीक है। सो ये शट डाउन हो गया और SQL को अगर मैं स्टार्ट करता हूँ तो ये सक्सेसफुली स्टार्ट हो गया, ठीक है। सो अब इसको resolve कैसे कर सकते हैं, सिंपली आप लोगों ने कॉन्फ़िग फाइल जो यहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्फ़िग, उसको उसके ऊपर क्लिक करना है, apache H T T P D dot config इसको एक्सेस कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे मैं सिंपली करूंगा कंट्रोल एफ और यहाँ पे पोर्ट 80 को सर्च कर रहे होंगे, ठीक है, जस्ट लाइक दैट, ठीक है, पोर्ट 80। और यहाँ पे मैं नीचे आता हूँ, यहाँ पे ये वाली जो है ये कमेंटेड आउट है, सो इसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। ये जो लिसन और 80 लिखा हुआ है यहाँ पे मैं सिंपली इसको 8000 कर दूंगा, ठीक है। और उसके बाद इसको सेव करते हुए मैं आगे बढ़ूंगा, दूसरी पोर्ट देखूंगा, तो सर्वर नेम लोकल होस्ट 80, इसको भी मैं 8000 कर लूंगा, ठीक है, और सेव कर लेता हूं। अब मैं मूव करता हूं फॉरवर्ड, और कोई है जैसा कि मैंने बताया ऑलरेडी कमेंटेड आउट है, सो दैट्स अबाउट इट, ठीक है। सो या सो हमने सारी चेंजेस कर ली है, मैंने बेसिकली पोर्ट 80 को 8000 में कन्वर्ट किया, दैट्स इट, ठीक है। सो ये सेव हो गया। अब मैंने इसको क्लोज कर लिया, स्टार्ट कर लेते हैं अब apache सर्वर को, ठीक है। और अब आप देख सकते हैं कि ये स्टार्ट हो गया है। इसी के साथ MySQL को स्टार्ट कर लेता हूं और सिंपली इसको वेरीफाई करने के लिए मैं अपने पास डेटाबेस को एक्सेस कर सकता हूं, ठीक है। सो 127.0.0.1 colons 8000, that's about it, PhpMyAdmin, और यहाँ पे आप PhpMyAdmin पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। So yeah guys that's about it. और इसी तरीके से आप apache के एरर को resolve कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज, thank you and yes guys, be ready for the next one. Okay, take care.